Hello friends, welcome back to my channel Legal Help in Hindi. Friends, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं सुप्रीम कोर्ट के एक लेटेस्ट जजमेंट के बारे में, जहां पर सुप्रीम कोर्ट ने एक अडल्ट लड़की को, यानी कि जो लड़की बालिग हो चुकी है, उसे अपने पिता से मैरिज और एजुकेशन का खर्च लेने की याचिका को खारिज कर दिया। क्या था ये मामला, जानेंगे डिटेल में। वीडियो से आखिर तक जुड़े रहिए और वीडियो अगर आपको अच्छी लगे तो आप इसे लाइक और शेयर भी ज़रूर करिएगा और चैनल पर पहली बार आए हैं तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी कर सकते हैं। मेंटेनेंस एंड एडॉप्शन एक्ट 1956 के अकॉर्डिंग एक लड़की जब तक कि उसकी मैरिज नहीं हो जाती वो अपने पिता से मेंटेनेंस मांग सकती है, जिसमें उसकी एजुकेशन का खर्च और उसकी मैरिज का खर्च भी शामिल होता है। पर इसके उलट सुप्रीम कोर्ट ने एक बालिग लड़की को अपने पिता से मेंटेनेंस में शादी और एजुकेशन का खर्च का दावा करने से इनकार कर दिया। आज हम बात कर रहे हैं case Ajay Kumar Rathi versus Seema Rathi case के बारे में और इस केस की सुनवाई जस्टिस संजय किशन कौल और जस्टिस एम एम सुंदरेश की बेंच कर रही थी। सुप्रीम कोर्ट ने हाल ही में अपने इस अहम फैसले में एक बालिग बेटी को पिता से शादी और एजुकेशन का खर्च मांगने वाली याचिका को खारिज किया। रीज़न ये था कि वो लड़की अपने पिता से फ्यूचर में कोई भी रिश्ता नहीं रखना चाहती थी। बेंच ने कहा कि बेटी 20 साल की हो चुकी है, वो अपने पिता से रिश्ता भी तोड़ना चाहती है, इसलिए उसे अपने पिता से एजुकेशन और शादी का खर्च मांगने का कोई अधिकार नहीं है। तलाक के बाद कोर्ट ने मां को फाइनल यानी कि परमानेंट मेंटेनेंस में 10 लाख रुपए अवार्ड किए थे और कोर्ट ने कहा था कि ये मां को ही सुनिश्चित करना होगा कि उसके पास बेटी को सारी सुविधाएं देने के लिए अरेंजमेंट हैं या फिर नहीं है, या फिर दोनों पार्टी मीडिएशन के द्वारा आपसी सहमति से इस मामले को सुलझा भी सकती हैं। मेंटेनेंस एंड एडॉप्शन एक्ट 1956 में ये प्रोविज़न किया गया है कि एक बेटी चाहे वो बालिग हो या फिर नाबालिग हो, चाहे उसकी एज 50 साल ही क्यों ना हो गई हो, अगर वो अपना भरण पोषण उठाने में सक्षम नहीं है तो वो अपने पिता से मेंटेनेंस की डिमांड कर सकती है। और याद रहे कि मेंटेनेंस सिर्फ पिता से ही लिया जा सकता है। जिस केस में पिता जीवित ना हो उस केस में कोई भी बेटी अपनी माँ या फिर भाइयों से मेंटेनेंस की डिमांड नहीं कर सकती। तो होप फ्रेंड कि आपको ये वीडियो पसंद आया होगा। जजमेंट की पीडीएफ कॉपी का लिंक भी आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। वीडियो अच्छा है तो आप इसे लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा।